कुल दोस्तों मेरा नाम है विनी तो मैं आपका सवागत करता हूं एडि worrying जन्सक्रारफ चाहित अ कि वो धाले हम दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हमने अपने चैनल Cup यू एंड पे एक शीरीज तरहें जिसका मेरोजा ना कमाए रोजह ना कमाए में तोस्तो हम आप को stock mark कमा कर निकल सकते हैं तो दोस्तों इसी डेरीज में पर हमने हमने chair और चाटिंग के बारे में आपको बता को बता है था है क्या कि करें के इत्मक युद क्युक्त हैं करें थे कैंदल बासल बहुत भेडर हैं सब्सक्राइब और फिर उसके बाद एक की समझ होने के पाद में फिर अगर हम कोई भी ट्रेड करते हैं तो उसमें अधम बेहतर कमा सकते हैं इसलिए रोज़णा कमाया करना के लिए आपको basics की समझोना बहुत जरूर है basics समेशा strong होने चाहिए तो दोस्तों आगे चलते हैं इसी चीज़ में हमने retracement आप आज आपको बताएंगे हमने आपको candles के बारे में बताया और फैविनच के बारे में बताया था के बारे में candles को लाइन बास्त काफी सारी चीज़ों के बारे में बताया आप देखेंगे तो तो आज हम आपको बताएंगे में से रिट्रैस्मेंट में की बारे में हमने सने दोस्तो क्या होती है जब एक sheer हाई लेवल पर चड़ जाता तो वह कितनी किन पॅर्वत तक गिर सकता है एक बाल है इवह चेल्बप तक गिर 0 है 1 है 2 है 3 5 8 13 21 इस परकार की सीरी चलती है और फिर कंटिणियन की पिछले का एड करके हम आगे रिखेंगे इनका दोनों का एड करके हमने यहां पर लिखा 2 3 5 हो गया 3 और 5 8 हो गया 5 और 8 13 हो गया ने कि पिछली दो सीरीज को जोड़ करके हम आया लिखेंगे इसको करते हैं तो इसी परकार हम सौन करते से ले जाएंगे आगे जैसे 3 और एक यहां पर 4 हो जाएगा और यहां पर 4 हो जाएगा आगे 6 और 5 हो जाएगा तो अगर हम इनको डिवैड करेंगे 3 वटे 5 करेंगे या फिर 5 बाई 8 करेंगे या फिर 8 बाई 13 करेंगे या फिर 13 बाई 21 करेंगे इन सबका जो मीन निकल गया एगा वो निकल गया 0.618 इसे हम कहते है गोल्डन मीन इसको हम गोल्डन मीन कहते है गोल्डन मीन फैबरे चीज मैंने आपको क्या बताया 0,1,2,3,5 पिछले 2 का एड़ करके हमें आगे लिखना है जैसे यहां पर दोनों का एड़ किया 2 आया यहां पर दोनों का एड़ किया 1 आया यहां पर दोनों का एड़ किया यहां पर 3 आया दो और 3 को जो हमने एड़ किया तो 5 आया 3 और 5 को एड़ किया तो 8 आया 5 और 8 को ए और इसको add करेंगे तो 3,4 और यहां पर 30 आएगा दोस्तों, sorry और इन दोनों को करेंगे हम एड़ करेंगे तो यहां पर आएगा double 5, sorry for this, तो यह golden mean हो जाता है दोस्तों, golden mean के अंदर हम क्या होता है कि यह सब आगे continue चलता रहता है, यह continue चलता रहेगा तो इसमें हम golden mean निकाल लेते हैं किसी भी पहले number को हम बाद बादे number से divide करेंगे, 2 को divide हम 3 से करेंगे, तो भी तो भी सेंट आएगा, 5 को 8 से करेंगे, तो भी सेंट आएगा, आठ को 13 से करेंगे, तो भी सेंट आएगा 21 को 34 से करेंगे 20 से आगे भी बिल्कुल सेंट ही आएगा, तो यह golden mean निकल के आ जाता है, golden mean के बाद हम एक primary निकालते हैं तो जब आपने निकाल लेते हम तो उसके बाद इसको हम अगर हम मल्टिप्लाय करके देखते हैं तो यह 61.8 हो जाता है और इसको हम डिवाइट करके चलेंगे तो 38.2 हो जाता है और इन दोनों का मिडल पॉइंट होगा वो होगा 50 परसेंट का यह हमारे बन जाते हैं प्राइमरी मीन या प्राइमरी फेविनाची तो यह 151.8 परसेंट होगा truth और इसको अधिवेड में लेकर जाते हैं तो 38.2 लिए जाता है और 50 परसेंट आ जाता है इसके बाद हूं मरे प्राइमरी मीन है यह फिर प्राइमरी फेविलाची इसके बाद हम जाए अक्स्टेंशन हो चले आते हैं फ्रूइब एक्स्टेंशन तो यह होता है हमारा 161.8% 261.8% और 423.6% तो यह पूरी एक सीरीर बन जाती है मारे फिविनाची की जो कि जब एक शेर भागने के बाद कितना घेर सकता है यह उसके उपर हम रिट्रेस्वेंट डालते हैं तो यह आगरी वीडियो में आपको बताएंगे फिलाल के लिए हम आपको यह बता रहें क्योंकि लंपी वीडियो होने बाद फिर देखा नहीं जाता उस दिसको तो इरोजना क पांच को आठ मिला दिया आठ और पांच को तेरा कर दिया इसे अपका अनको डिवाइड करेंगे एक दूसरे के साथ में तो गोल्डन मीन निकल गया गोल्डन मीन हमारा हमने हंडर के उसमें लेग जाते तो 61.8 है फिर यह डिवाइड करने के बाद 38.2 आता है 50 परसेंट इ फैबराची नंबर से और यह फैबराची सीरीज होती है तो अगली सीरीज में हम आपको और भी बताएंगे क्योंकि यह लंबी वीडियो बन जाती है तो दोस्तों हमारी वीडियो का आप लाइक शेर और सस्क्राइब करना बिल्कूल ना भी रहे हमारे चैनल को